हेलो गाईज वेलकम तो माई यूटूब चैनल गाईज इस वीडियो ममनीट यूजी 2024 की जो काउंसलिंग है उसके रिगार्डिंग बात करने वाले तो एंटे का जो अपीशल नोटीस है वो रिलिज हुआ है जिसमें आपको सबसे पहले जो नई सीट एड हुई है उनके बार का पॉइंट है रिजिस्टेशन फोर राउंड टू इज ओपन अगेन एज पर सेडूल अफलोड ओन वैब साइट देख सकते है दोबार असे सारी चीज़े खुलेंगी और दोबार असे आपका रिजिस्टेशन भी होगा चोईश फिलेंग भी होगी और रिजल्ट की इविलेवल अप्टू बारा दुपेर बार बज़ तक सोले नो दोजार चोईश तक कंडिडेट केन विजिट डेजिनेटेड डिसेबिलिटी सेंटर को जो है बार बज़ तक सोले तारीक तक आप यहां पर करवा सकते हैं पी डवलोडी सर्टिपिकट के रिगार्डिंग उ पश्ट राउंड का उसकी डेट आपको दी गई है ग्यारा बज़े तक सोला नो दोजार चोईस पश्ट राउंड का जो रिजाइनेशन है प्रोसेस होने वाला है उसके बाद में नीचे जो सीट एड़ गई है वो एड़ की गई है वो दे रखी है जैसे केटिगरीज आपकी जैसे की 6 सीट है उसी प्रकार बियार है बियार में भी आपकी 6-7 सीट है मद्द प्रदेश है मद्द प्रदेश में भी आपके टिगरीज वाई चेक कर सकते हैं उसके बाद में आगे नीचे राजस्तान है राजस्तान में भी सारी कोलेज जो है जैसे की जुन जुन के कोलेज में सीट एड हुई है बीका नेर के में सवाई मादोपुर बासवाडा बारा उसके बाद में तेलंगाना की जो मेडिकल कोलेज है उसमें महेस्वरम का कोलेज मेडाक का कोलेज कुतु बल्लर का कोलेज और यादारी का कोलेज उसके बाद मुत्तर प्रदेश में आप देख सकते हैं कानपुर दियात का मेडिकल कोलेज है उसमें सीट एड हुई है उसके बाद में ओटोनोमस सीट हुई है ओटोनोमस कोलेज जो है उसमें सीट एड हुई है तो इस तरह से बहुत सारी सीटे काफी टोटल आपकी 225 सीट बढ़ी है ठीक है second round में ये तो seat आपकी बढ़ाई गई है ठीक है उसके अलावाद जो अभी seat matrix है वो अलग से दिये गया है जो आपको next video में provide करवाए जाएगा कितनी क्या update है सारी चीजों को बताए जाएगा thanks for watch this video